Praise the Lord. Good morning. जय मसीह की। आप सब लोग कैसे हैं? प्रभु आप सबों को बहुत ऐसे आशीष करे। आप एक उम्मीद के साथ इस सुबह के समय में परमेश्वर के वचनों को सुनने के लिए आए हैं। जो उम्मीद से आप आए हैं ना, परमेश्वर आपके साथ बात करेंगे। आपकी परिस्थिति परमेश्वर जानते हैं, आपके परिवार के बारे में परमेश्वर जानते हैं, आपके अंदर के बात सब परमेश्वर जानते हैं। आज परमेश्वर आप हर एक के, के साथ बात करने जा रहे हैं। क्या आप सुनने के लिए तैयार हैं? क्या परमेश्वर की वाणी को सुनने के लिए तैयार हैं? Hallelujah, praise the Lord. मेरे प्रियो, आज भी हम प्रभु का एक वचन को ध्यान करेंगे। भजन संहिता 115 उसका 12 वचन। यहोवा ने हमको स्मरण किया है, वह आशीष देगा, वह इस्राएल के घराने को आशीष देगा, वह हारून के घराने को आशीष देगा। क्या छोटे क्या बड़े, जितने यहोवा के डरवैये हैं वह उन्हें आशीष देगा। Hallelujah, praise the Lord. क्या छोटे क्या बड़े, जितने यहोवा के डरवैये हैं, जो परमेश्वर का भय मानते हैं, वह उन्हें आशीष करेगा। आमीन। मेरे प्रियो, परमेश्वर हमें स्मरण किया है। बारह वचन में हम देखते हैं, यहोवा ने हमको स्मरण किया है, वह आशीष देगा। परमेश्वर आपको हमको स्मरण किया है। आप में कोई सोच रहे होंगे हमारी कोई परवाह नहीं कर रहा है, कोई हमारी नहीं सुन रहा है, हमारे परिवार की परिस्थिति को कोई सुनना नहीं चाहता है, कोई जानना नहीं चाहता है, कोई आपका ख्याल नहीं कर रहे, सरकार भी आपकी नहीं सुन रही है, अब कोई आपको मदद करने के लिए नहीं आ रहा है। क्या ऐसी परिस्थिति है आपकी? तो आपके लिए एक खुशखबरी है जो आज इस वचन के द्वारा मैं आपको बताने जा रहा हूं। Praise the Lord. क्या सुनने के लिए तैयार है? Praise the Lord. देखिए वचन बता रहा है, यहोवा ने हमको स्मरण किया है। आपको परमेश्वर स्मरण किया है, आपको परमेश्वर याद किया है, आप उसके ख्याल में हैं। परमेश्वर आपके बारे में ध्यान रखता है और वो आपको आशीष कर रहा है। आमीन। परमेश्वर हमें आशीष देगा।
वह इस्राएल के घराने को आशीष देगा, वह हारून के घराने को आशीष देगा। परमेश्वर हमें पवित्र याजक वंश बनाया है। हम आत्मिक रीति से, हम आत्मिक इस्राएल है और आत्मिक रीति से हारून के घराने के हैं। और आगे लिखा है, क्या छोटे क्या बड़े, जो यहोवा के डरवैये हैं, जो यहोवा का भय मानते हैं, प्रभु उनको आशीष करेगा। आमीन। मेरे प्रियो, परमेश्वर आपके परिवार में हर एक एक को आशीष करने जा रहा है। आपके हर एक एक लोग प्रभु के आशीष पाने जा रहे हैं। सरकार आपकी नहीं सुन रही है, कोई बात नहीं। लोग आपकी नहीं सुन रहे, कोई बात नहीं। आपके पड़ोसी लोग आपका कोई ख्याल नहीं कर रहे, कोई बात नहीं। लेकिन ये खुदा है जो आपको स्मरण किया है और आपको आशीष देने जा रहा है। इस सुबह के समय में मेरे प्रियो, मैं उम्मीद करता हूं कि परमेश्वर आज आपके साथ बात कर रहे हैं। परमेश्वर आपको मुझको याद किया है, स्मरण किया है, हमें आशीष देने जा रहा है। क्या छोटे क्या बड़े, जो यहोवा का भय मानते हैं, जो यहोवा से डरते हैं, परमेश्वर उन्हें आशीष करेगा। मेरे प्रियो, क्या आप इस परमेश्वर की आशीष का भागी होना चाहते हैं? तो परमेश्वर के भय मानना है। और परमेश्वर हमारे स्थान मान को देखकर हमें आशीष नहीं करता है। हमारे ब-, आ, आ, सामाजिक स्थिति को और हमारे आर्थिक स्थिति को, स्थान मान को देखकर हमें आशीष करने वाला नहीं है। आज हम अभी हमने देखा, जो यहोवा का भय मानते हैं, उसके भ-, उसका आशीष पाने का कारण किनको परमेश्वर आशीष करेगा? जो उसका भय मानते हैं, चाहे छोटा है चाहे बड़ा है, जो प्रभु का भय मानता है प्रभु जरूर उनको आशीष करेगा। अगर परमेश्वर का आशीष आप पाना चाहते हैं तो एक काम करना है, परमेश्वर का भय मानना है, परमेश्वर की उपस्थिति में रहना है, परमेश्वर का प्रार्थना करना है और एक परमेश्वर में एक भय भक्ति का जीवन बिताना है, तो जरूर प्रभु आपको आशीष करेंगे। एक छोटी सी दुआ करेंगे। जब हम परमेश्वर का भय मानते हैं, एक पवित्र जीवन जीते हैं, जो भी हम काम कर रहे हैं उसमें परमेश्वर की अगुवाई मांगना है, प्रार्थना के द्वारा करना है और परमेश्वर का सलाह लेना है, परमेश्वर का मार्गदर्शन लेना है, तब परमेश्वर जरूर हमें आशीष करेगा। एक छोटी सी दुआ करेंगे। आसमानी बाप, प्रभु यीशु के नाम में धन्यवाद करते हैं प्रभु परमेश्वर, आज हम इस वचन से सीखा प्रभु जी, आप हमें याद किया है परमेश्वर, आप हमें स्मरण किया है प्रभु, और आप हमें आशीष देने जा रहे हैं। धन्यवाद करते हैं प्रभु।
परमेश्वर, तेरा वचन में हमने देखा प्रभु, जो आपका भय मानता है, चाहे छोटा है चाहे बड़ा है, वो जरूर आशीष पाएगा और उन्हें जरूर आप आशीष करेंगे। पिता परमेश्वर, हमें सहायता कर कि हम आपका भय माने, आपका भय भक्ति का जीवन बिताए और प्रभु जी आपके चरणों में जिए। प्रभु जी हमें सहायता कर ताकि हम हरेक आपके आशीषों के भागी हो सके। प्रभु सहायता कर प्रभु, यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं पिता, सुन और ग्रहण कर, आमीन। God bless you. Praise the Lord. Have a blessed and great day.